हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं शुभम आपका स्वागत करता हूं आपके अपने इस YouTube channel shubham e classes में। आज की जो हमारी क्लास है वो हमारी मैथ्स और रीजनिंग दोनों सब्जेक्ट की होने वाली है। आज की क्लास में हमने जितने भी प्रश्न लिए हैं ये हमने मैथ्स और रीजनिंग के सभी टॉपिक्स मिक्स और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर ऐड किए हैं। सभी को अपना कॉपी पेन साथ में लेकर बैठना है, सभी को कंप्लीट टेस्ट लगाना है। चलिए अपनी क्लास स्टार्ट करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले कल की क्लास में मैंने आपको ये वाला प्रश्न होमवर्क के लिए दिया था, तो पहले इसको डिस्कस करेंगे। लोनार झील स्थित है, तो जिन्होंने भी कल इसका आंसर ऑप्शन सी को दिया है आंसर मैच करिए। जिन्होंने भी कल महाराष्ट्र को आंसर किया है उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट है जी। चलिए बढ़ते हैं आज की क्लास की तरफ। तो आप सभी को पता है आपका जो एग्ज़ाम है जीडी और ट्रेडमैन का, उसके अंदर मैथ के पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं और रीजनिंग से उसके अंदर पाँच क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम मैथ्स के पंद्रह और रीजनिंग के पाँच, टोटल ट्वेंटी क्वेश्चन हम डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि ये आपका आज पूरे बीस प्रश्नों का टेस्ट होने वाला है। अब जिसके अंदर रीजनिंग के मुझे आपसे पाँचों की पाँचों क्वेश्चन बिल्कुल राइट चाहिए, बिल्कुल करेक्ट। और मैथ्स में मैं आपको थोड़ी सी छूट दे सकता हूँ, मैथ्स में मुझे पंद्रह में से कम से कम बारह क्वेश्चन आपके राइट चाहिए ही चाहिए। टेस्ट सभी को कंप्लीट लगाना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर, सेक्शन सी गणित, इसका आंसर करिए। किसी को भी कैलकुलेटर यहाँ पर यूज़ नहीं करना है, ध्यान रखिएगा। सभी विद्यार्थी कॉपी पेन से सॉल्व करेंगे। अगर आपका आईक्यू लेवल बहुत अच्छा है तो आप बिना कॉपी पेन के भी सॉल्व कर सकते हैं। इस लेवल के प्रश्न यहाँ पर ऐड हैं। पहला क्वेश्चन है, तीन घंटे का पैंतालीस मिनट से अनुपात ज्ञात करें। तो देखिए यहाँ पर आपको 45 मिनट दिया है तो हम तीन घंटे को भी मिनट में बदल लेते हैं। एक घंटे में 60 मिनट होते हैं तो तीन घंटे में 180 मिनट हो जाएंगे। 180 मिनट का 45 मिनट के साथ अनुपात ज्ञात करना है। अब इसको 9 से कैंसिल करिए। देखिए नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव और यहाँ पे नौ दूनी अठारह ट्वेंटी, फिर पाँच एकम पाँच और यहाँ पे पाँच चौके बीस, फोर रेशो वन। ऑप्शन आपका यहाँ पर डी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। आंसर सभी को मैच करते जाना है। अगर आपको लगता है कोई क्वेश्चन आपसे नहीं सॉल्व हो रहा या फिर उस क्वेश्चन में आपको थोड़ा सा ज़्यादा समय चाहिए तो आप सेशन को बीच में रोक सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड है जी आपके सामने स्क्रीन पर, आंसर करिए। इस प्रश्न का आंसर करिए जल्दी से। बोर्डमास वाला क्वेश्चन है और इस क्वेश्चन के अंदर हम क्या करते हैं, पहले ब्रैकेट वाली जो है रकम इसको सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पर हम इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे फाइव बनेगा। फिर हम करली ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे तो five minus five is equal to zero. अब देखिए इतना आपके सामने सॉल्यूशन आ गया ज़ीरो, फोर का स्क्वायर इंटू ज़ीरो। अगर आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपका यहाँ पर ज़ीरो ही आंसर आएगा, ऑप्शन सी।
क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर किया है? क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए जी आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। आज का जो हमारा टेस्ट है वो थोड़ा सा इजी लेवल का है, राइट। बीच में कुछ क्वेश्चन आपको मीडियम लेवल के मिलेंगे, परंतु हमारा ये दूसरा मॉडल पेपर है मैथ्स का, तो ये थोड़ा सा इजी है। धीरे धीरे अपना लेवल हम बढ़ाएंगे। इसका सॉल्यूशन करिए। तो बढ़ते हैं सॉल्यूशन पर। देखिए ये 0.10 है तो इसको मैं दस बटा सौ लिख सकता हूँ, क्योंकि दो डिजिट के बाद पॉइंट है। फिर डिवाइड में हंड्रेड है तो नीचे क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाई हंड्रेड हो जाएगा। इतना सभी का क्लियर होगा। अब ये ज़ीरो से आपकी ज़ीरो कैंसिल, नीचे आपकी तीन ज़ीरो बन रही हैं, यानी कि तीन डिजिट छोड़ के आपको पॉइंट लगाना है। यहाँ पर ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन सी को आंसर दिया है? चलिए फिर क्वेश्चन नंबर फोर आपके सामने है, इसका आंसर करिए। इस प्रश्न का आंसर करिए। क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट, ये टाइप आपके एग्जाम में पूछा जाता है। देखिए यहां पर भी दो डिजिट के बाद पॉइंट है, तो मैं इसको भी क्या लिख सकता हूं, सोलह बट्टे सौ लिख सकता हूं। अब क्योंकि यहाँ पे अंडर रूट में है सारा कुछ, तो ये सारा कुछ अंडर रूट में आ जाएगा। इतना क्लियर है? आप देखिए सोलह का अंडर रूट कितना हो जाएगा, चार, और सौ का अंडर रूट हो जाएगा दस। क्लियर? तो यहाँ पे आपका अंडर रूट कैंसिल हो गया, यहाँ पे हमने चार बटा दस लिख दिया। आगे इसको सोल्व करेंगे, दो दूनी चार, दो पंजे दस, two by five, option A right answer होगा। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए जी आपके सामने, इसका आंसर करिए। ये भी टाइप आपके एग्जाम में पूछे जाने वाली है, पूछा जाता है जी बार बार। 420 का 50% बराबर x का 30% है, तो हमको x की वैल्यू निकालनी है। सबसे पहले आप 420 का 50% निकालिए। अब 50% निकालना है तो मैं डायरेक्ट आधा कर देता हूं ना, यानी कि यहाँ पे आपका 210 बन जाएगा, बराबर x का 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 मतलब गुणा 30% यानी कि तीस बटा सौ। अब क्या बताना है आपको, x की वैल्यू बतानी है। इतना सभी को समझ में आया है ना? अब आगे देखिए, जीरो से जीरो कैंसिल कर दी मैंने, ये 10 इधर जाके जब 210 में मल्टीप्लाई होगा तो यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका 2100 is equal to three x. फिर तीन से हम 2100 को भाग करेंगे तो यहाँ पे 700 आ जाएगी आपकी x की वैल्यू। ऑप्शन सी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
चलें आगे, क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिए, आपके सामने स्क्रीन पर है। अब इसकी स्टेटमेंट थोड़ी सी लेंथी है, कोई बात नहीं, यहीं पे एडजस्ट कर देते हैं। चलिए, क्लियर दिख रहा है ना क्वेश्चन? अब सॉल्यूशन पे चलिए। राकेश अपनी आय का 20% बचाता है। दो वर्ष बाद उसकी आय 20% बढ़ जाने पर भी वह पहले जितनी ही रकम बचा पाता है, उसका खर्च कितने प्रतिशत बढ़ गया है। अब सब कुछ प्रतिशत में दिया है तो हम इनकम कुछ भी मान सकते हैं। अब कैलकुलेशन आसान करने के लिए मैंने माना कि जो राकेश की इनकम है, राकेश की जो इनकम है, इनकम एक्सपेंडिचर और ये सेविंग, राकेश की इनकम मैंने मान लिया सौ रुपये। अब क्योंकि वो बीस प्रतिशत बचाता था, सौ का बीस प्रतिशत कितना होगा, बीस, यानी कि वो बीस रुपये सेव करता है, इसका मतलब वो अस्सी रुपये खर्च करता है। इतना क्लियर है। अब आगे देखिए, दो वर्ष के बाद उसकी आय बीस परसेंट बढ़ जाती है। पहले इनकम सौ थी, बीस परसेंट बढ़ जाएगी तो अब इनकम एक सौ बीस हो जाएगी, सीधा सा सॉल्यूशन है। फिर भी वह पहले जितने ही रकम बचा पाता है, यानी कि पहले वो बीस रुपये बचाता था तो अब भी वो कितने रुपये बचा रहा है, बीस रुपये ही बचा रहा है। एक सौ बीस रुपये में से वो बीस रुपये ही बचा रहा है, यानी कि वो सौ रुपये अब खर्च कर देता है। हमको क्या बताना है, ये वाला पार्ट बताना है कि उसके खर्च में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई। पहले खर्च अस्सी रुपये था, अब खर्च हो गया है सौ रुपये, तो यानी कि खर्च में टोटल बीस रुपये की वृद्धि हुई है। और क्योंकि हमको प्रतिशत में बताना है तो बीस रुपये की वृद्धि हुई है कितने रुपए से, अस्सी रुपये से। प्रतिशत के लिए हम क्या कर देंगे, गुणा सौ कर देंगे। बीस चौके अस्सी और चार से हम जब हंड्रेड को कैंसिल करेंगे तो ट्वेंटी फाइव परसेंट आपका ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या सभी ने ऑप्शन डी को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा जी, आपके सामने स्क्रीन पर है, वेरी इंपॉर्टेंट, और इसका आंसर कर दीजिए। एक वस्तु को दो सौ पचास रुपये में बेचने पर पच्चीस प्रतिशत का लाभ होता है, तो उसे कितने रुपए में बेचें कि बीस प्रतिशत की हानि हो जाए? आंसर जल्दी से देखिए। दो सौ पचास रुपए की कोई वस्तु बेची है कब, जब पच्चीस प्रतिशत का लाभ हो रहा है, यानी कि लाभ होने के बाद उस वस्तु का मूल्य दो सौ पचास हो रहा है, तो इस पच्चीस प्रतिशत को हम क्या लिखेंगे, एक सौ पच्चीस लिखेंगे, क्योंकि प्रॉफिट क्या होता है, हंड्रेड प्लस प्रॉफिट परसेंट, है ना। तो यानी कि एक सौ पच्चीस प्रतिशत की वैल्यू क्या है आपकी, दो सौ पचास रुपये है।
बीस प्रतिशत की हानि हो, यानी कि हमको अस्सी प्रतिशत की वैल्यू निकालनी है। अब हानि को हम कैसे लिखते हैं, हंड्रेड माइनस लॉस परसेंट, है ना, यानी कि बीस रुपए की बीस प्रतिशत की हानि होने के बाद की वैल्यू हमको निकालनी है, यानी कि अस्सी प्रतिशत का मान निकालना है। इतना क्लियर है? अब क्या करना है आपको, देखिए बस क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो आपका आंसर आपके सामने आ जाएगा स्क्रीन पर। देखिए अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, 250 गुणा अस्सी, नीचे आपका 125 गुणा एक्स, परसेंट से परसेंट कैंसिल हो गया यहाँ पर। अब इसको सॉल्व करिएगा जल्दी से, 25 पंजे 125 और यहाँ पे ऊपर 10 आ जाएगा, 5 से कैंसिल करेंगे 5 दूनी 10 और 80 को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 160 रुपये ऑप्शन बी करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने ऑप्शन बी को आंसर दिया है? क्वेश्चन नंबर एट आपके सामने स्क्रीन पर है, इसका आंसर करिए जल्दी से। अब इस क्वेश्चन की देखिए स्टेटमेंट थोड़ी सी लेंथी है, इसीलिए मैं इस क्वेश्चन को हिंदी लैंग्वेज में सोल्व करूंगा। इंग्लिश वाले विद्यार्थी यहाँ पे क्वेश्चन को पॉज कर लें। क्वेश्चन नंबर एट का आंसर करिए जल्दी से। क्वेश्चन नंबर एट है कि सप्ताह के पहले चार दिनों का औसत तापमान 40 डिग्री था। अगर मैं चार को 40 से मल्टीप्लाई कर दूं तो पहले चार दिनों का टोटल तापमान कितना हो जाएगा, 160 डिग्री सेल्सियस। पूरे सप्ताह का औसत तापमान 41 डिग्री सेल्सियस था। सप्ताह में सात दिन होते हैं, अगर मैं सात को 41 से मल्टीप्लाई कर दूं तो पूरे की पूरे सातों दिनों का औसत तापमान आ जाएगा आपका सात एकम सात, सात चौके अठाई, दो सौ सतासी। इतना क्लियर है आपको? हाँ जी, इतना तो सभी को क्लियर होगा। अब आगे देखिए, आगे बोला है कि अंतिम तीन दिनों का औसत तापमान ज्ञात करें। देखिए सातों दिनों का दो सौ सतासी है और पहले चार दिनों का 160 है। अगर मैं दो सौ सतासी में से 160 माइनस कर दूं, जो कि कितना बनेगा हमारा 127। ये क्या है, अंतिम तीन दिनों का टोटल तापमान है। क्लियर है इतना? अब देखिए हमको तीन दिनों का औसत तापमान बताना था तो इनको 127 को तीन से भाग कर देंगे, औसत तापमान हमारा आ जाएगा। सिंपल सी बात है, तीन चौके बारह, तीन दूनी छः और तीन तिया नौ, बयालीस पॉइंट तीन तीन करके कुछ आपका आएगा। ऑप्शन डी करेक्ट आंसर होगा। क्या सभी ने यहाँ पे ऑप्शन डी को आंसर दिया है और क्या सभी को ये वाला क्वेश्चन समझ में आया है? चलिए क्वेश्चन नंबर है आपके सामने स्क्रीन पर नाइन, इसका आंसर करिए। छः बारह पंद्रह के चतुर्थ अनुपात का पता लगाइए।
देखिए चतुर्थ अनुपात यानी कि डी की वैल्यू, और डी का फॉर्मूला होता है B C upon A. Clear है? बी की वैल्यू 12 है, सी की वैल्यू 15 है और ए हमारा कितना है जी, 6 है। तो छः दूनी बारह और दो को 15 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 30 यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 10 देखिए, और लास्ट में देखिए सभी का स्कोर कमेंट बॉक्स में चाहिए ही चाहिए कि इन 20 प्रश्नों में आपका स्कोर कितना है। रीजनिंग में किसी के लिए कोई छूट नहीं है, रीजनिंग में 5 क्वेश्चन है तो पांचों की पांचों आपके राइट होने चाहिए। मैथ में 12 क्वेश्चन या उससे ऊपर करेंगे तो आपका स्कोर अच्छा है, आपकी प्रैक्टिस अच्छी है, नहीं तो फिर आपको और प्रैक्टिस की आवश्यकता है। क्वेश्चन नंबर 10 है, गति का सही सूत्र क्या है? गति यानी कि स्पीड, और स्पीड का फॉर्मूला होता है डिस्टेंस अपॉन टाइम। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, ऑप्शन सी को हम आंसर लगाएंगे, ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 11 देखिए आपके सामने है स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए। और ये जो टाइप है आपकी टाइम एंड वर्क की, ये भी एग्जाम में पूछी जाती है और इम्पॉर्टेंट है कि यदि 12 आदमी 6 घंटे प्रतिदिन कार्य करके किसी कार्य को 3 दिन में समाप्त करते हैं तो 8 आदमी 3 घंटे प्रतिदिन कार्य करके उसे कितने दिन में समाप्त करेंगे, ये बताइए। अब इस क्वेश्चन को डायरेक्ट कर दें, क्वेश्चन इसी टाइप का आएगा तो आपको भी डायरेक्ट करना है। कैसे? देखिए कि 12 आदमी 6 घंटे प्रतिदिन कार्य कम कार्य को 3 दिन में समाप्त करते हैं, डिवाइड बाई 8 आदमी प्रतिदिन 3 घंटे कार्य करके उस कार्य को कितने दिन में समाप्त करेंगे, ये बताना है आपको। आप सॉल्व कर दिए, यहीं से आपका डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। 3 से आपका 3 कैंसिल, 4 दूनी 8, 4 तिया 12, फिर 2 से कैंसिल करेंगे 2 तिया 6, और 3 को 3 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 9 दिन आपका राइट आंसर होगा। कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन बी आपको दिखाई दे रहा है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है यहाँ पर। हाँ जी, आंसर मैच करिए, सभी का ऑप्शन बी आंसर है ना। चलिए क्वेश्चन नंबर 12 है आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए जल्दी से। एक ट्रेन 20 सेकंड में एक खंबे को पार करती है, यदि ट्रेन की गति 25 मीटर प्रति सेकंड हो तो ट्रेन की लंबाई ज्ञात करें। देखिएगा ध्यान से, अगर ट्रेन की लंबाई ज्ञात करना है तो हम डिस्टेंस का फॉर्मूला ही लगा देते हैं, स्पीड इनटू टाइम। उससे पहले आपको ये चेक करना है कि क्या सभी की सभी वैल्यू एक ही में है, यानी कि यहाँ पर भी सेकंड है, यहाँ पर मीटर प्रति सेकंड है, तो हमें कुछ भी कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। ये चीज़ आप पहले चेक किया करिए। ओके, अब देखिए स्पीड कितनी दे रखी है आपको 25 मीटर प्रति सेकंड और टाइम दे रखा है आपको 20 सेकंड। इसको सोल्व करेंगे तो 500 मीटर ऑप्शन ए आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर तेरह है आपके सामने, जल्दी से आंसर करिएगा। इसी टाइप का आपके एग्जाम में क्वेश्चन पेपर बनता है जी। क्वेश्चन नंबर तेरह है, क्रमशः तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर और छः सेंटीमीटर आकार के घनाभ का संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल कितना होगा। ये वाला जो क्वेश्चन है हमारा, ये कंप्लीट फॉर्मूलाज पर बेस है। फॉर्मूला पता है तो क्वेश्चन सिर्फ और सिर्फ आपका दो सेकंड का है। देखिए, घनाभ के संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है two into L B plus B H plus H L, है ना। लंबाई चौड़ाई, चौड़ाई ऊंचाई और ऊंचाई लंबाई, ऊंचाई गुणा लंबाई, ठीक है। अब यहाँ पे हम डायरेक्टली वैल्यू रख लेंगे। देखिए ध्यान से, तीन चौके बारह प्लस चार छिके चौबीस प्लस छः गुणा तीन करेंगे तो अठारह। इसको सॉल्व करिए जल्दी से। आठ और चार बारह, बारह और दो कितने होते हैं चौदह, हासिल एक, एक दो तीन चार पाँच, यहाँ पे आपका चौवन बनेगा इसको सॉल्व करने के बाद, और ब्रैकेट के बाहर आपका मल्टीप्लाई में दो है। इसको सॉल्व करेंगे तो 108 वर्ग centimetre, option A correct answer होगा। चलें आगे, क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए जी आपके सामने स्क्रीन पर, इसका आंसर करिए जल्दी से। और अभी तक आप सभी ने हमारे इस सेशन को लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करिएगा। अगर आपका कोई भी फ्रेंड आर्मी अग्निवीर की तैयारी कर लेता है तो उसे हमारा चैनल ज़रूर शेयर करेंगे। और यदि आपको लगता है हमारा चैनल आपके लिए हेल्पफुल है, आप इस हमारे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपके सामने है, इसका सॉल्यूशन करिए जल्दी से। अब क्वेश्चन नंबर चौदह है कि सोलह upon A is equal to one by under root zero point one six, ये वैल्यू आपको दे रखी है, इसको आपको सॉल्व करना है। अब देखिए अंडर रूट हटाने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ, ज़ीरो पॉइंट वन सिक्स को मैं अपॉन में हंड्रेड लिख सकता हूँ पॉइंट हटाने के लिए, और ये अंडर रूट जो है आपका कंप्लीट हो जाएगा। इतना तो समझ में आ रहा होगा। अब हम यहाँ से अंडर रूट हटाएंगे तो यहाँ पे चार बटे दस बन जाएगा, इतना क्लियर है। और इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ पे दो बटा पाँच बन जाएगा, क्लियर। तो देखिए मैं इन सबको रफ करके क्यों ना मैं यहाँ पर डायरेक्टली टू बाई फाइव लिख लूँ, क्लियर है ना। अब ये फाइव नीचे ना रहकर फाइव कहाँ चला जाएगा, आपका मल्टीप्लाई में ऊपर चला जाएगा, क्लियर। आप सोल्व कर लीजिए, आपका आंसर आपके सामने होगा। इसको फटाफट से क्रॉस मल्टीप्लाई मारिए और ए की वैल्यू आपके सामने है स्क्रीन पर। क्रॉस मल्टीप्लाई मारेंगे तो थर्टी टू अपॉन फाइव बनेगा और पाँच से हम बत्तीस को डिवाइड करेंगे, पाँच छः के तीस, पाँच चौके बीस, six point four, option D correct answer है जी।
क्वेश्चन नंबर पंद्रह आपके सामने है, आंसर करिए, जल्दी से आंसर करिए। किसी वर्ग के क्षेत्रफल का क्षेत्रफल को 44% बढ़ा दिया जाए तो उसकी प्रत्येक भुजा की लंबाई में कितने प्रतिशत की वृद्धि होगी, ये बताना है आपको। सिंपल सा प्रश्न है, थोड़ा सा दिमाग लगाइए, क्वेश्चन आसानी से सोल्व हो जाएगा। देखिए वर्ग के क्षेत्रफल का फॉर्मूला होता है ए स्क्वायर, क्लियर है इतना? आगे देखिए, वर्ग की प्रत्येक भुजा की लंबाई मान्य मान ली दस, कुछ भी मान सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा इससे। अब क्योंकि वर्ग की भुजा की लंबाई दस मानी है तो हम दस का स्क्वायर करेंगे तो यहाँ पे कितना बन जाएगा, सौ बन जाएगा। बोला है कि वर्ग का क्षेत्रफल चौवालीस प्रतिशत बढ़ा दिया जाए। अगर वर्ग का क्षेत्रफल सौ है, चौवालीस प्रतिशत बढ़ाएंगे तो ये एक सौ चौवालीस हो जाएगा। समझ रहे हो ना? आप देखिए, हमको पहले वर्ग की भुजा निकालनी है। अब ये एक सौ चौवालीस हो जाएगा। मुझे पता है कि अगर मैं यहाँ पे बारह रखूं वर्ग की भुजा और बारह का स्क्वायर करूंगा तभी यहाँ पे एक सौ चौवालीस बनेगा। क्लियर है? यानी कि जो वर्ग की भुजा है वो हमारी कितनी है भाई, बारह है। अब देखिए भुजा की लंबाई में कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई, यही तो आपको बताना है। पहले भुजा दस थी, अब भुजा हो गई बारह, वृद्धि हुई है दो की, कितने से, दस से, और प्रतिशत के लिए क्या कर दीजिए, गुणा सौ कर दीजिए। जीरो से आपकी जीरो कैंसिल, यहाँ पे बीस प्रतिशत ऑप्शन आपका सी बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका सेक्शन सी कंप्लीट होता है मैथ का। बढ़ते हैं सेक्शन डी की तरफ, रीजनिंग के पूरे पांच क्वेश्चन। और देखिएगा जब आप सभी कमेंट बॉक्स में स्कोर कमेंट करेंगे तो सभी को सेक्शन वाइज स्कोर कमेंट करना है कि सेक्शन सी में कितने करेक्ट हुए हैं और सेक्शन डी में आपके कितने क्वेश्चन करेक्ट हुए हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, इसका आंसर करिएगा, विषम का चयन करें, जल्दी से आंसर करिए। देखिए ध्यान से, यहाँ पर क्या है, देखिए पाँच और पाँच दस प्लस चार करेंगे तो यहाँ पे चौदह बनेगा, छः और छः बारह, बारह और दो चौदह, पाँच तीन आठ, आठ और छः चौदह, चार और तीन सात, सात और आठ करेंगे तो यहाँ पे पंद्रह बन रहा है। यानी कि जो आपका ऑप्शन ए है ये इनमें सबसे अलग है। जो भी ऑप्शन ए को आंसर करेंगे उन सभी का आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा जी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, जल्दी से इसका आंसर करिए, फटाफट से आंसर करिएगा। कौन सा लॉजिक फॉलो हो रहा है यहाँ पे, कौन सी अल्फ़ाबेट सीरीज आएगी। देखिए ए के बाद क्या किया हमने, बी सी और डी को छोड़ के ई ऐड किया है। ऐसे ही डी के बाद क्या है, ई एफ जी को छोड़ के एच ऐड किया है। तीन अल्फ़ाबेट छोड़े हैं और चौथा अल्फ़ाबेट पुट किया है। अब आगे देखिए, आई के बाद हम क्या करेंगे, जे के एल को छोड़ के हम यहाँ पे एम को ऐड करेंगे। एल के बाद क्या है, एम एन ओ को छोड़ के हम पी को ऐड करेंगे।
तो यानी कि ऑप्शन ए एम पी आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अठारह नंबर देखिए, डायरेक्शन से क्वेश्चन है। अब इसकी स्टेटमेंट लेंथी है जी, इंग्लिश मीडियम वाले इंग्लिश में पढ़ लीजिए, हम प्रश्न को हिंदी में सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति तीन किलोमीटर पूरब दिशा की ओर जाने के बाद, अब साथ साथ सॉल्व करते चलते हैं, है ना। डायरेक्शन आपको पता होगी, यहाँ पे पूरब है, इस साइड पश्चिम दिशा है, ऊपर उत्तर है और नीचे दक्षिण दिशा है, राइट। अब यहाँ पर देखिए, तीन किलोमीटर कोई व्यक्ति कहाँ गया है, पूरब दिशा की तरफ गया है। उसके बाद चार किलोमीटर दक्षिण की ओर जाता है, तो दक्षिण नीचे है, ये नीचे चला गया जी चार किलोमीटर। फिर वह अपने दाईं ओर मुड़ता है और तीन किलोमीटर जाता है। अब दाईं किलोमीटर क्या होगा, राइट हैंड साइड, और ये चला गया तीन किलोमीटर। क्लियर है। और अंत में अपने बाईं ओर मुड़ता है, एक किलोमीटर जाता है। अब इस समय इस व्यक्ति का बायां कौन सा है, ये पोर्शन है, और नीचे गया वो कितना, एक किलोमीटर। वह अपने प्रारंभिक स्थान से कितनी दूरी पर है ये आपको बताना है। तो देखिए ये तीन और तीन आमने सामने का कैंसिल हो जाएगा, यहाँ पर चार है और यहाँ पर एक वैल्यू है, यानी कि वह अपने प्रारंभिक स्थान से टोटल पाँच किलोमीटर दूरी पर है। ऑप्शन आपका बी करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की तरफ। आज का सेकंड लास्ट क्वेश्चन, विषम का चयन करें, आलू, प्याज, केला या फिर लहसुन। देखिए आलू, प्याज और के लहसुन क्या है, ये तीनों की तीनों धरती के नीचे उगने वाली सब्जियां हैं, जबकि केला जो है ये इसका अच्छा खासा वृक्ष होता है, है ना, और ये धरती के नीचे नहीं लगता है। ऑप्शन आपका सी करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, आज का लास्ट क्वेश्चन, इसके बाद आपकी छुट्टी है। जल्दी से इसका आंसर करिए, यहाँ पे कौन सा लॉजिक लग रहा है और यहाँ पे आपकी कौन सी संख्या आएगी। तो देखिए प्लस छः प्लस छः का लॉजिक लग रहा है, है ना। सोलह छः बाईस, बाईस छः अट्ठाईस, अट्ठाईस और छः, अट्ठाईस में प्लस छः करेंगे तो थर्टी फोर बनेगा, ऑप्शन डी। तो दोस्तों यही था आपका आज का मैथ और रीजनिंग के पूरे के पूरे बीस प्रश्नों का मॉडल टेस्ट पेपर। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि इन बीस प्रश्नों में आपके कितने क्वेश्चन राइट हुए हैं, और स्कोर सभी को सेक्शन वाइज करना है, सेक्शन डी में कितने करेक्ट हुए हैं और सेक्शन सी में कितने करेक्ट हुए हैं। क्लियर है? इसका जो PDFs है वो आपको हमारे Telegram Channel पे अपलोड कर दिया जाएगा। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। चलिए फिर मिलते हैं कल किसी और अच्छे सेशन के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।